सब्सक्राइब करता हूं जोहार करता हूं जैहींद और जैसे कल आप लोग ने देखा कि जारकन प्लीस चाड़ 2015 के बारे में जो अप्डेट मैं आपको दिया काफी संदार अप्डेट था मैं 100% स्यूरिटी के सेड़ बोल सकता हूं पकी यह नोटिपिकिशन भी पूरा होने हैं और आयोग ने यह नोटिपिकिशन जारी करा है और बिहार सरकार की प्रमिशन से ही इस तरह के नोटिपिकिशन जारी होते हैं तो जो भी दुविदा हैं आप लोगों को है कि इस तरह के अप्डेट नहीं आ सकते या ज्यारकन में इस तरह का आरक्षन नहीं हो सकता तो मैं साब तरवर बोलूं कि इतना बड़ा आरक्षन कोई भी स्टेट खुद से नहीं दे सकता आप थोड़ा गौर करिएगा कि फिमेल आरक्षन जो है इतना बड़ा मुद्दा यहां पे है लेकिन जो है अभी तक प्रकडियां हैं सिर्फ जेससी और मेरे ख्याल से सिर्फ पॉनस्टेबल की वेकेंसी में इस तरह की हुई जहां पे फिमेल से खाली राने के बावजूद भी मेल कंडिट से नहीं भरा गया मैंने आपको दो-ती पूरूब यहां पे दिया है कि बिहार में आप लोगों ने देखा कि SI की जो नोटिकेशन अभी लेटेस्ट है यह दो-चार दिन में वेकेंसी जाए हैं और अभी तक फॉर्म समिसन स्टार्ट नहीं हुआ है तो इतना लेटेस्ट अपडेट जो है आपको मैंने देने का काम यहां पे किया जो काफी सही साबित होगा आपके लिए मैं 100% शूर हूँ कि यह चीज आपको आगे लेके चले जाएगा तो कि अगर आपके पडोशी राजी है में इस तरह के नियम कानून हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि यह भी पुलीस विवाग का है कॉनस्टेबल एसाई की वेकेंसी का है और आपका भी मामला कॉनस्टेबल का है तो दोनों का एकदम सिमिलर है और आपके जो मांगे हैं उस चीज को किलिरेटी के साथ यहां पे लिख दिया है मैं आपको दिखाऊं एक बार और तो यहां पे आप देखने का परियास पेज नम्मर एट में इसको दिया गया है मैं यहां दिखाने का प्रियास करता हूँ यहां देखिएगा महिलाओं के लिए प्रावधान यहां पे अब साप तोर पर देख सकते हैं यह चीज प्रंतु यहां कि योग्य महिलाओं प्रियापत संक्या में अनुपलबदता की दसा में सेस रिक्ति को उसी कोटी के योग्य पुरूस अबेटनें उसे भरा जाएगा तो मैं यही कहूंगा अभी भी टाइम है जितने में केसिस हैं और जिस तरह से मैंने पहले ही आपको इस चैनल के मादिम से बताने का प्रियाज किया था कि जितना केस आप लोग करोगे उतना लेट आपका केस की सुनवाई में होगा और आप किसी से भी पूछ लीजिए कोई भी वगिल से पूछ लीजिए case delay होने का सिर्फ एकी कारण यहीं बताएंगे कि number of cases की संख्या जादे होना तो इस channel के मादिम से जो भी बताया जाता है आपके बहतरी के लिए बताया जाता है आपके सही के लिए बताया जाता है जिसमें आपकी सहभागिता बहुत जोरी रहेगी वो यह है कि अभी भी एक जूट होने की जोरत है सब मिल जाएं सब मिल के case को deal करें अगर ऐसा नहीं होता है तो अगर लेट हो जाएगा तो मैं आपको बता दूँ कि आपकी गलती के कारण ही case को हारा जा सकता है और दुसरा कोई भी option नहीं है कि आप case को हार जाएं जिस रहा से proof आपके support में है आपके लिए है जिसे शेती जारेक्षन बिहार वाला मैंने बताया उसके बाद आपका जाके उतर प्रदेश सौरव कुमार वाला है और भी बहुत सारे ऐसे हैं जहां पे आप जिस चीज की लड़ाएं लड़ रहे हैं उस चीज को हरीजन डी अल्रेडी मिल गया है तो आपकी जीत तो ऐसे ही सुनिस्सित है लेकिन हारने का कारण सिर्फ आप हो जाएंगे अगर अभी भी आप इरस्या भाव एक दूसरे से रखते हैं तो मेरा कहने का मतलब यही है कि जितने भी कैसे चल रहे हैं सब जितने भी छात्र अलग अलग हैं सब एक जूट हो जाईए जो भी निरने होगा सरो सम्मत्ती से लेने का परियास करिए अगर मैं बात करूँ तो एक आप लोगों के कहने पर ही आपका कॉमेंट का मैं यहां मिंत्यार करूँगा तो एक मिटिंग जो है वो रखने का परियास यहां पर छात्रों के द्वारा करने का परियास करना चाहिए जिसमें सभी petitioner जो है जितने भी cases है आपके वक्किल्स हो गए उसके जितने भी पुराने leader है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ petitioner जितने भी पुरानी leader है जिसको इस मामले में बहतरिन जानकारी है इस vacancies related भी जानकारी है उन से meeting करने की जोरॉत है और वो meeting सिर्फ उन चात्रों की बीच नहीं रहेगा वो meeting जो है वो सारुजनिक होगा मतलब आप जितने भी candidates है सब तक वो meeting जो है वो पहुँचेगा meeting में क्या हुआ क्या input क्या output निकला इसकी जानकारी आप सभी जरकन प्लिस कॉंस्टेबल वाले चात्रों को होने वाला है तो ये मेरा आगरह रहेगा कि meeting को सही time पे करा जाए और उस पे बहतरिन चर्चा हो तक एक सही निर्मे पे वो पहुँचा जा सके पकी आप लोग जो भी बोलें मैं उसका स्वागत करता हूँ और हमेशा से आपकी बातें भी मैंने मानी है और अपने बात भी बहतरिन तरह इसक रखने का प्रियास करा है तो एक date fix करने के चिमिदारी आप लोगों के बीच में है कि आप लोग एक date को fix करें और meeting एरेंद करें जहां पर आपके meeting की जानकारी सभी छातरों को दी जाएगी कि किस तरह से meeting का जो है output निकला और अभी भी कहूंगा कि एक जूट हो जाईए और बैतरिंग तरीके से लड़ने का परियास करिए जो भी सयूग होगा जिसको भी सयूग होगा एक दूसरी को मिलजूलके करना है और मैं एक बात और भी आपको कहा कर देता हूँ कि अगर इस बार केस हार गए तो फिर कहीं नहीं जा सकीएगा और केस हारने का रिजन मैं एक बार फिर आपको बता देता हूँ कि आप ही होंगे दुसरा कोई भी रिजन नहीं है कि आप केस हार जाए अभी तक के मामले में यही लग रहा है पकी आपका निरने भी मैं हमेशा सुनता हूं और आप कॉमेंट करके मुझे बता सकते हैं वाटस अप ग्रूप है वहाँ पर बता सकते हैं कि आपका क्या सोच है आप क्या सोच रहें इस वेकेंसे से रिलेटेड आगे की रणनीती अपकी क्या है अब बता सकते हैं ठीक है और मैं ही कहूंगा और जो बोग छातर परिशान है कि रिजन आ जाएगा तो सेलेक्शन होगा या नहीं होगा तो रिजन आने तो दीजिए उसके बाद क्या करना ह है इसकी रणनीती मनाने की जिम्यदारी मेरी रहेगी कैसे सभी छातरों का सेलेक्शन होगा इसकी जिम्यदारी मेरी रहेगी और एक बहतर रणनीती मनाया जाएगा जिसमें सबसे पहले डोकुमेंट रेप्रिशन करवाया जाएगा और मैं आपको 100% सिरोटी के साथ बोलता है ताकि इस वेकेंसी में जीत सुनिस्चित हो सके इस सेनल पर अगर नहीं है तो मैं लोगो सब्सक्राइब करेगा बेले अगर को दबाली जेगा आप सभी का सुक्रिया धन्यवाद